Welcome to commerce spirit the CS. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दीनदयाल उपाध्याय Gorakhpur विश्वविद्यालय के एंड टर्म एग्जाम का जो प्रीवियस ईयर पेपर था Managerial economics का, उसको यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन से। इसमें टोटल फोर्टी क्वेश्चंस हैं और एक क्वेश्चन वन पॉइंट फाइव मार्क्स का होता है, यानी कि टोटल एंड टर्म एग्जाम जो होता है वो साठ नंबर का होता है। और जो मिड टर्म एग्जाम था वो ऑलरेडी आप दे चुके हैं। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। Managerial economics is also known as, managerial economics को और किस नाम से जाना जाता है? तो उसे business economics, economics for executive और बिजनेस फॉर एनालिसिस के नाम से जाना जाता है। तो ऑल ऑफ द एबव इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, a commodity is used for the multiple purpose then demand for it is known as. कोई भी वस्तु है उसको कई उद्देश्यों के लिए प्रयोग किया जा सकता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? समग्र मांग कहते हैं, यानी कि कंपोजिट डिमांड कहते हैं। जॉइंट डिमांड क्या होता है? संयुक्त मांग। जैसे पेन है और इंक है, यानी कि पेन का अगर हम लोग डिमांड करेंगे तो उसके साथ इंक की भी डिमांड करेंगे, तो उसको हम लोग जॉइंट डिमांड कहते हैं, क्योंकि ये दोनों मिल करके किसी आवश्यकता को हमारी पूरा करेंगे। कंपोजिट डिमांड मतलब क्या है? वस्तु एक ही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसी में एक क्वेश्चन आएगा, इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी हम लोग डिमांड कर रहे हैं किस लिए? अपने हाउस होल्ड के लिए, अपने घर के लिए। कुछ लोग डिमांड किस लिए कर रहे होंगे? कि अपनी कंपनी को चला सकें, ऑफिस को अपने ऑपरेट कर सकें। तो वस्तु एक ही है, अलग अलग लोग उसकी अलग अलग डिमांड कर रहे हैं, तो उसको कंपोजिट डिमांड कहते हैं। दोनों एक जैसा मिलता जुलता है, बस जो जॉइंट डिमांड होता है वो क्या होता है? ऐसी किसी वस्तु का प्रयोग किया जाता है, ऐसे किसी वस्तु का मांग किया जाता है जो साथ में मिल करके हमारी किसी आवश्यकता को पूरा करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, a perfect competitive firm attains equilibrium when. किसी भी पूर्ण स्पर्धात्मक फर्म के संतुलन का बिंदु कहाँ पर आता है? तो जब भी किसी भी फर्म के संतुलन बिंदु की बात करता है, इक्विलिब्रियम पॉइंट की बात करता है, तो हमेशा आपको एमआर और एमसी का रिलेशन देखना है। जहाँ पे एमआर और एमसी एक दूसरे के बराबर हो जाएं उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Equilibrium point. दूसरा कंडीशन ये होता है, जैसे क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि MR is equal to MC है, सेकंड कंडीशन क्या कहती है? तो सेकंड कंडीशन ये कहती है कि जो एमसी है वो एमआर को नीचे से काटती हो। जैसे जब आपको इक्विलिब्रियम बनाना होता है तो यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन वाले फर्म का बोला है तो मैं वही वाला डायग्राम बना रही हूँ। ये क्या हो गया आपका? एमआर हो गया। एमआर, एआर, डिमांड, प्राइस, ये सब कुछ यही होता है, एक ही लाइन। सभी भी फर्म, सभी जितने भी फर्म हैं उन सबके फीचर्स को पढ़ लीजिएगा, डायग्राम माइंड में रहेगा तो वो ऑटोमेटिक क्वेश्चन हो जाएगा। पहला क्या है जो रूल है उसका, M R is equal to M C होना चाहिए और एम सी इस तरीके से रहता है। तो पहला तो हमारा पूरा हो गया कि एम आर और एम सी एक दूसरे के बराबर होना चाहिए। अब दो पॉइंट दिख रहा है, एक पॉइंट यहाँ पे, एक पॉइंट यहाँ पे। यहाँ पे भी एम आर एम सी बराबर है और दूसरे पॉइंट पे भी एम आर एम सी बराबर है। तो कौन से पॉइंट पे फर्म इक्विलिब्रियम पॉइंट को प्राप्त करेगी? दोनों पॉइंट पे करेगी, लेकिन वो प्रोडक्शन कहाँ पे करेगी? तो वो हमेशा किस पॉइंट पे करेगी? दूसरे वाले पॉइंट पे। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि जब पहले वाले पे पॉइंट पे पहुंचेगी तो उसको लगेगा कि अभी तो मेरे पास और भी मौके हैं जहाँ से मैं प्रॉफिट को अर्न कर सकती हूँ। इसीलिए सेकेंड कंडीशन होता है जहाँ से एम सी एम आर।
को नीचे से काटेगी। एम सी एम आर को नीचे से काटने का मतलब क्या है कि इसके बाद क्या होगा, कंपनी की कॉस्ट बढ़ जाएगी और उसकी रेवेन्यू कम हो जाएगी। तो जब कॉस्ट बढ़ जाएगी तो कंपनी क्या करेगी, प्रोडक्शन नहीं करेगी, इसीलिए एम सी एम आर को जब नीचे से काटता है वहाँ पे इक्विलिब्रियम का पॉइंट डिसाइड कर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, a rupee tomorrow is worth less than a rupee today relates to. तो ये डिस्काउंटिंग प्रिंसिपल से रिलेटेड होता है, कटौती का सिद्धांत। ये कहता है कि जो आज आपके पास एक रुपया है, कल जो वो एक रुपया मिलेगा उसकी वैल्यू हमेशा इस रुपये से कम होगी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the principle which is closely related to M C and M R of economics. तो ये होता है इंक्रीमेंटल प्रिंसिपल, वृद्धिशीलता का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, indifference curve is the combination of two goods that are. जो उदासीनता वक्र बनाते हैं, तटस्थता वक्र बनाते हैं, वो दो, दो वस्तुओं का संयोजन होता है। वो दो वस्तुएं एक दूसरे के साथ कैसे रिलेटेड होती हैं, वो सब्सटीट्यूट होती हैं, स्थानापन्न होती हैं। जैसे एक वस्तु है वाई और एक वस्तु है एक्स। अगर वाई के कंजप्शन को आप कम करना चाहते हैं तो एक्स को बढ़ाना पड़ेगा, एक्स को बढ़ाना चाहते हैं तो वाई को कम करना पड़ेगा। इसी तरीके से रिलेशनशिप बैठाया जाता है इंडिफरेंस कर्व में। तो यहाँ पे जो कमोडिटीज़ होती हैं वो एक दूसरे के स्थानापन्न वस्तुएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, a measure of responsiveness of quantity demanded to change in price of related goods is known as. ये तो जो डेफिनेशन है वो किस चीज़ की है, प्राइस इलास्टिसिटी और डिमांड की है, मांग की कीमत लोच का सिद्धांत ये है। क्वेश्चन नंबर एट है, demand for electricity is an example of. बिजली की मांग का उदाहरण किसका है, तो वो है कंपोजिट का। क्वेश्चन नंबर नाइन है, in case of dash consumer may move to higher demand curve from lower demand curve. तो ये क्या होता है, जैसे डिमांड कर्व जब आप बनाते हैं तो इस तरीके से होता है। अब क्वेश्चन में क्या बोला है कि कंज्यूमर क्या हो रहा है, लोअर से हायर की तरफ बढ़ जा रहा है, यानी कि ये क्या कर जा रहा है, शिफ्ट कर जा रहा है, मूवमेंट नहीं हो रहा है। तो जब शिफ्ट होता है एक डिमांड कर्व से दूसरे डिमांड पर, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंक्रीज या डिक्रीज। तो बढ़ा है कि घटा है, बढ़ा है तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहीं पर ये बोलता कि हायर से वो लोअर की तरफ चला आया है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिक्रीज इन डिमांड बोलते हैं। लेकिन एक्सटेंशन और कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा कि डिमांड कर्व एक ही है और हमेशा क्या यूज़ करेगा वर्ड मूवमेंट, बोलेगा कि एक पॉइंट से वो दूसरे पॉइंट पर चला गया, मूवमेंट हुआ है। पहले हम लोग कितना डिमांड कर रहे थे, क्यू पे डिमांड कर रहे थे, अभी कितना पे कर रहे हैं, क्यू वन पे कर रहे हैं। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटेंशन बोलेंगे, क्योंकि आप देखेंगे डिमांड क्या हुआ है, बढ़ गया है, क्वांटिटी इतने एरिया तक का बढ़ गया है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटेंशन बोलेंगे। वहीं पर अगर कीमत बढ़ जाएगी तो क्या हो जाएगा, डिमांड कम हो जाएगा। तो देखिए पहले डिमांड यहाँ पे था, अभी कम हो गया है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। जब भी क्वेश्चन में ये बोलता है कि कीमत की वजह से बढ़ोतरी या घट वो घटती है, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एक्सटेंशन या कॉन्ट्रैक्शन। कीमत को छोड़ करके अन्य किसी वस्तु, अन्य किसी फैक्टर की वजह से होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंक्रीज या डिक्रीज। क्वेश्चन नंबर टेन है, प्राइस लाइन इंडिकेट्स, कीमत रेखा प्रदर्शित करती है। तो जब मैं इसको पढ़ती थी तो इसको याद करने का मेरा तरीका था कि ये औकात की लाइन है कि इसके ऊपर हम लोग नहीं जान सकते हैं। तो औकात किससे पता चलती है? इनकम से पता चल चलती है। ये मुझे कभी भूला ही नहीं, इस तरीके से मैंने याद किया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, want satisfying power of a commodities, किसी भी वस्तु की आवश्यकता संतुष्टि की क्षमता क्या कही जाती है? ये तो जितनी बार इकोनॉमिक्स पढ़िए, पहला चैप्टर दूसरा चैप्टर उतनी बार आता है कि utility means want satisfying power of a commodity. Question number twelve है, a market situation in which these are only one producer, जब सिर्फ एक उत्पादक रहता है तो उसको क्या कहते हैं? मोनोपोली। मोनो मतलब होता है एक और पोली का मतलब क्या होता है? सेलर। तो ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मोनो का मतलब क्या होता है, तो एक होता है, और पोली मतलब क्या होता है? सेलर यानी कि विक्रेता। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, a market situation in which this there are होगा, ऊपर भी दिस पूछा था लेकिन वो देयर आर होगा, there are only two sellers, जब दो ही सेलर होते हैं तो उसको क्या कहते हैं? अब ये हो सकता है कि आप लोग क्वेश्चन लगा दें कि बाईलेटरल होगा, लेकिन बाईलेटरल नहीं होगा, उसको हम लोग बोलते हैं द्वयाधिकार, डुओपोली। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, in the long run production function factor ratio is, factor ratio long term production function में क्या होता है? तो वो वेरिएबल होगा कि कांस्टेंट होगा, वेरिएबल और कांस्टेंट दोनों होगा कि नन ऑफ द एबव होगा। तो जब लॉन्ग रन प्रोडक्शन फंक्शन की बात होती है और जब फैक्टर की रेशियो की बात होती है तो वो क्या होता है? हमेशा कांस्टेंट। आप कैपिटल जितना बढ़ाएंगे उतना ही लेबर बढ़ाएंगे, उतना ही प्रोडक्शन बढ़ेगा, इस तरीके से इसका रिलेशनशिप चलता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, economic profit is equal to, economic profit किसके बराबर होता है? तो जब इकोनॉमिक प्रॉफिट की बात आती है तो हमेशा revenue, total revenue minus total cost होता है। टोटल रेवेन्यू क्या होता है? जो सेल्स से प्राप्त हो, और टोटल कॉस्ट मतलब क्या हो गया, जितना भी आपने खर्चा किया है, चाहे आपने अपने आप को ही वो पैसा दिया है, वो सारे कॉस्ट किस में आ जाते हैं? टोटल कॉस्ट में। तो अगर इकोनॉमिक्स की भाषा में बोला जाए तो sales revenue minus implicit cost plus explicit cost, implicit और एक्सप्लिसिट दोनों कॉस्ट को मिला करके रेवेन्यू में से जब माइनस कर दिया जाता है तो वो आ जाता है आपका इकोनॉमिक प्रॉफिट। अगर पूछता है कि अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है तो वो क्या होगा, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि अकाउंटिंग प्रॉफिट क्या होता है। इम्प्लिसिट कॉस्ट, एक्सप्लिसिट कॉस्ट, इन सबको एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, फॉर्मूला इसका एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, डिमांड का यहाँ पे पूरा फॉर्मूला पूछ लिया है कि डिमांड किस चीज़ से मिलकर बनता है। तो हमेशा हम लोग पढ़ते हैं कि तीन चीज़ों को मिला के बनता है। एक तो हमारी इच्छा होनी चाहिए, दूसरा हमारे पास क्या होना चाहिए, संसाधन होने चाहिए यानी कि क्रय करने की क्षमता होनी चाहिए, और तीसरा क्या है, क्षमता तो है लेकिन खर्चा करने की इच्छा भी हमारे अंदर होनी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, selling at lower price is foreign market, किसी दूसरे बार बाजार में दूस, दूसरे मार्केट में कम प्राइस में बेच रहे हैं और अपने मार्केट में यानी कि इंडियन मार्केट में ज़्यादा प्राइस में बेच रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं, डंपिंग कहते हैं, राशि पातन बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन है, When a firm doubles its outputs and find that its output has more than doubled, यानी कि जैसे मान लीजिए एक दो फैक्टर लगा रहे थे, अभी कितना लगाने लगे, दो दूनी चार, डबल कर दिया है फैक्टर को, और प्रोडक्शन क्या पता चलता है, पहले पाँच होता था तो अभी कितना होना चाहिए था, दस होना चाहिए था, लेकिन अभी कितना हो रहा है, बारह हो रहा है, पंद्रह हो रहा है, बीस हो रहा है, यानी कि डबल से ज़्यादा हो रहा है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इंक्रीजिंग रिटर्न्स टू स्केल बोलते हैं। आप इस तरीके से क्वेश्चन को तोड़ करके पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, when short run production function is zero total cost will be. जब शॉर्ट रन में प्रोडक्शन जीरो होता है तो टोटल कॉस्ट क्या होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तुरंत आंसर आ जाएगा, equal to fixed cost. Factory है, फैक्ट्री आप चला रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं चाहे नहीं कर रहे हैं, अगर सौ रुपये इसका रेंट देना है तो देना है, प्रोडक्शन आपका ज़ीरो ही रहे, उससे मतलब नहीं है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, who is the author of the book Wealth of Nation, ये तो सबको याद रहता है, एडम स्मिथ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, which of the following is a macro economic issue. Macro economics मतलब क्या है कि किसी पर्टिकुलर बंदे से नहीं रिलेटेड है, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड है। लॉ ऑफ प्रोडक्शन किसी फर्म से रिलेटेड होता है, लॉ ऑफ यूटिलिटी किसी कंज्यूमर से रिलेटेड है, मार्केट प्राइस डिटर्मिनेशन ये भी किसी एक फर्म से रिलेटेड है, लेकिन जब बात इन्फ्लेशन की आती है, मुद्रास्फीति की, तो पूरी की पूरी इकोनॉमी से रिलेटेड होता है। तो ये किसका पात्र, सॉरी, किसका विषय है, व्यष्टि अर्थशास्त्र का। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, in the following diagram at price P what type of equilibrium would you get. एक फिगर दिया हुआ है जहाँ पे बोला है कि डिमांड है और ये सप्लाई है। अब हमारे पास इक्विलिब्रियम कहाँ पे है, जहाँ पे डिमांड और सप्लाई दोनों एक दूसरे के बराबर हों। अब बोल रहा है कि अगर प्राइस को बढ़ा दिया जाए तो ये वाला जो पॉइंट होगा उसको हम लोग क्या कहेंगे, किस प्रकार का ये साम्य है, तो वो स्टेबल है, अनस्टेबल है, नेचुरल है या डिसइक्विलिब्रियम है। तो संतुलन हमेशा कहाँ पे होता है, जहाँ डिमांड और सप्लाई बराबर हो। यहाँ पे सप्लाई क्या है, ज़्यादा करनी पड़ रही है, सॉरी सप्लाई ज़्यादा कर दी गई है, डिमांड कम है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डिसइक्विलिब्रियम कहते हैं। उसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, डिमांड को या फिर तो बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो कीमत को कम करेंगे तो डिमांड बढ़ेगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, a straight line indifference curve can exist. Straight line कब आएगा, स्ट्रेट लाइन होने का मतलब क्या है, जैसे इंडिफरेंस कर्व इस तरीके से होता है और अभी क्या बोला है कि एक स्ट्रेट लाइन है, तो वो कौन सी सिचुएशन में होती है, जब भी कोई प्रो, जो प्रोडक्ट हैं वो एक दूसरे के परफेक्ट सब्सटीट्यूट होते हैं, यानी कि पूर्ण स्थानापन्न होते हैं कि पहले इतना बना रहा था तो अभी क्या कर दिया, वाई को कम कर दिए, एक्स को बढ़ा दिए, तो इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होता है वो हमेशा बराबर आएगा। कब आएगा, जब एक दूसरे के परफेक्ट सब्सटीट्यूट होंगे तब। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, द इनकम इफेक्ट इज, आय प्रभाव क्या होता है, तो आय प्रभाव पॉजिटिव ऑन नॉर्मल गुड्स, जो सामान्य वस्तुएं होती हैं उनके लिए सकारात्मक होता है, आय बढ़ेगी तो मांग बढ़ जाएगी। नेगेटिव ऑन इंफीरियर गुड, यानी कि जो खराब वस्तुएं होती हैं, हीन वस्तुएं होती हैं, उनके लिए नेगेटिव होता है, यानी कि आय हमारी बढ़ेगी तो हम लोग क्या कर देंगे, डिमांड उसका कम कर देंगे क्योंकि अच्छी वस्तुएं लेंगे, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। तीसरा है नेट ऑन एसेंशियल गुड्स, जो एसेंशियल गुड्स होते हैं उनमें शून्य होता है, तो ऐसा नहीं होता है, जो हमारी एसेंशियल गुड्स होते हैं उसके लिए भी हम लोग कहीं ना कहीं बढ़ा देते हैं। बोथ ए एंड बी इसका आंसर होगा, option number D.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, the demand for a product depends on. किसी भी प्रोडक्ट का जो डिमांड होता है वो किस पे निर्भर करता है? तो चाहे आप प्राइस ले लीजिए खुद के प्रोडक्ट का, चाहे आप अपना इनकम ले लीजिए, चाहे उससे संबंधित जो वस्तुएँ हैं उसका कीमत ले लीजिए, तीनों पर ये निर्भर करता है। जब आप लोग डिटर्मिनेंट्स ऑफ डिमांड पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये पॉइंट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, the monopoly power of a firm is measured by. किसी भी फर्म के मोनोपोली पावर को किस चीज़ से मापा जा सकता है? तो ये मापा जाता है price elasticity of demand, gross elasticity of demand and market share of firm, यानी कि ऑल ऑफ द एबव इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, फॉर अ मोनोपोली फर्म, एक एकाधिकारी फर्म के लिए क्या होता है? तो फिगर इस तरीके से बनता है, ये दो पॉइंट्स हैं, एक होता है ए आर और एक होता है एम आर। अब इसको देख करके आप चारों ऑप्शन में से कौन सा टिक लगाएंगे? A R and M R are the same? बिल्कुल नहीं, ये किस में होता है? परफेक्ट कंपटीशन में होता है। A R is higher than M R, A R ज़्यादा होता है एम आर से, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, क्योंकि एम आर तो ज़्यादा है नहीं, एम आर इससे कम पे है, और देयर इज नो रिलेशनशिप, तो ये तो हो ही नहीं सकता, तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, a firm gets normal profit, कोई भी फर्म नॉर्मल प्रॉफिट के तरफ कब जाएगी? तो मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था, जब इक्विलिब्रियम की बात आती है तो किसको देखा जाता है? एम आर और एम सी को। लेकिन वहीं पर जब भी बात करता है प्रॉफिट की तो हमेशा किसको देखा जाएगा? ए आर और सॉरी ए आर और ए सी को। तो जब ए आर और ए सी एक दूसरे के बराबर है, इट मीन्स क्या कि नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा है। ए आर ज़्यादा है यानी कि रेवेन्यू ज़्यादा हो रहा है, कॉस्ट कम लग रहा है, तो क्या होगा? सुपर नॉर्मल प्रॉफिट, यानी कि जितना प्रॉफिट होना चाहिए उससे ज़्यादा हो रहा है, और वहीं पर लागत आपकी ज़्यादा आ रही है और रेवेन्यू कम आ रहा है, तो क्या हो जाएगा? लॉस हो जाएगा। इक्विलिब्रियम जब फाइंड आउट करना है तो एम आर और एम सी को देखेंगे, और जब लाभ को देखना है, प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है, तो किसको हमेशा देखा जाएगा? ए आर और ए सी को। जब ए आर और ए सी एक दूसरे के बराबर है तो नॉर्मल होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, total cost is equal to fixed plus dash. Total cost किसके बराबर होता है? तो total cost is equal to fixed plus variable cost, परिवर्तनशील लागत और स्थिर लागत दोनों को बराबर को बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, interest on borrowed capital can be called. जो उधार लिया जाता है पूंजी, उस पर दिए गए ब्याज को हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग कहते हैं वेरिएबल कॉस्ट। नेक्स्ट है question number thirty one, the shape of average fixed cost is. औसत स्थिर लागत का ढाल कैसा होता है? Upward sloping, downward sloping, U shaped और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो जब टोटल फिक्स्ड कॉस्ट की बात आती है तो वो कैसे रहता है? इस तरीके से रहेगा, पैरेलल टू एक्स एक्सिस रहता है, क्योंकि वो फिक्स रहता है हर एक पॉइंट ऑफ प्रोडक्शन पे। लेकिन यहाँ पे क्या बोला है, एक यूनिट की बात किया है, यानी कि एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट क्या कैसा होता है, तो वो कुछ इस प्रकार से बनता है। अब आपके सामने दो ऑप्शन आ रहा होगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। तो ये क्या होता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होता है। इसका मतलब क्या है कि जिस भी पॉइंट से आप निकालेंगे, चाहे इसको निकालें चाहे इसको कैलकुलेट करें, हमेशा फिक्स्ड कॉस्ट क्या आएगा। अगर दस रुपया है तो इस पॉइंट पे भी दस रुपया आएगा और इस पॉइंट पे भी दस रुपया आएगा, इसीलिए इसको रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बोला बोला जाता है। तो ध्यान दीजिएगा एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। वहीं पर अगर वेरिएबल कॉस्ट की बात आती है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट कैसे होता है, इस तरीके से बढ़ते हुए रहता है, यहाँ से ज़ीरो से स्टार्ट होता है। लेकिन जब भी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट की बात होती है तो वो कैसा होता है, फिक्स होता है। दोनों एक दूसरे के जस्ट अपोजिट हैं, याद कर लीजिएगा। टोटल फिक्स्ड कॉस्ट स्थिर होता है, लेकिन टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, बढ़ते हुए क्रम में होता है। एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट घटते हुए क्रम में होता है, लेकिन एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कैसा होता है, स्थिर होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, an iso product curve is similar to. Iso product curve किसके बराबर होता है, इंडिफरेंस कर्व, जो उदासीनता वक्र होती है उसके बराबर होता है सम उत्पाद वक्र। वो प्रोड्यूसर के लिए यूज़ किया जाता है आइसो प्रोडक्ट, और जो इंडिफरेंस कर्व है वो एक कंज्यूमर के लिए यूज़ किया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, production refers to a process which, उत्पादन से अभिप्राय क्या है, तो जो प्रोडक्शन किया जाता है उसमें यूटिलिटी को बनाया जाता है, किसी भी प्रोडक्ट के अंदर उपयोगिता को लाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, which of the following is not property of indifference curve. उदासीनता वक्र की विशेषता क्या नहीं है, तो उदासीनता वक्र एक तरफ बना लीजिए और देखते जाइए क्या क्या फीचर नहीं है इसका। दे आर डाउनवर्ड स्लोपिंग, नीचे की ओर झुके रहते हैं, ये फीचर सही है। They are convex to origin, यानी कि जो बिंदु है उसकी तरफ ये झुका हुआ है, ये भी सही है। They are not intersecting to each other, अगर दो इंडिफरेंस कर्व है तो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, ये भी फीचर सही है, लेकिन बोला है कि कौन सा नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। अब क्यों होगा, they are parallel to each other बोला है, वो एक दूसरे के समानांतर हो सकते हैं। अगर ये स्टेटमेंट रहता कि दो इंडिफरेंस कर्व आप बना रहे हैं तो हो सकता है कि वो एक दूसरे के समानांतर चलें, लेकिन जरूरी नहीं है कि हर एक केस में चलें, एक दूसरे को काटेंगे नहीं लेकिन पैरेलल हों ये जरूरी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, basic economic tool of managerial economics does not include principle of time perspective, equimarginal principle और इंक्रीमेंटल, ये तीनों इकोनॉमिक टूल हैं, तो नन ऑफ दीज होगा क्योंकि इनमें से कोई नहीं, कोई ऐसा ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, a firm has full control over price under, एक फर्म का कीमत पर पूर्ण नियंत्रण कब होगा, जब वो अकेली रहेगी यानी कि मोनोपोली में। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, price is determined by industry under, कौन से उद्योग के अंतर्गत कीमत का निर्धारण कौन करता है, उद्योग करती है। तो चाहे परफेक्ट हो जाए, चाहे ओलिगोपोली हो जाए, चाहे मोनोपोलिस्टिक हो जाए, सब में क्या होता है, ये जो इंडस्ट्री होती है वो कीमत का निर्धारण करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, according to the modern theory of the cost the long run average cost curve is, long run average cost कैसा होता है, एल शेप्ड में होता है यानी कि एल आकार में होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, cross elasticity of demand in case of substitute, स्थानापन्न वस्तुओं की दशा में आड़ी लोच कैसी होगी, तो वो कैसी होती है, पॉजिटिव होती है। क्रॉस इलास्टिसिटी मतलब क्या है कि प्राइस देख रहे हैं एक्स का और डिमांड किसका देख रहे हैं, वाई का देख रहे हैं, तो इसको हम लोग बोलते हैं क्रॉस इलास्टिसिटी।
और यहाँ पे बोला है सब्सटीट्यूट, यानी कि एक्स और वाई एक दूसरे की जगह पे यूज किए जा सकते हैं। तो अगर एक्स की कीमत बढ़ेगी तो डिमांड क्या होगा, वाई का बढ़ जाएगा, क्योंकि एक्स की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इसी को हम लोग पॉजिटिव इफेक्ट बोलते हैं। कॉम्प्लीमेंट्री के साथ क्या है, वो नेगेटिव होता है। और इस पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, differential product is a characteristics of, विभेदीकृत उत्पाद किसमें होता है, मोनोपोली में, मोनोपोलिस्टिक में या परफेक्ट कंपटीशन में। तो डिफरेंशियल प्रोडक्ट की बात किया है तो ये किसमें होता है, मोनोपोलिस्टिक में, एकाधिकृत में। दो तीन फर्म है, बहुत सारी फर्म होती हैं, एग्जाम्पल के लिए दो तीन की बात हो रही है, वो सब क्या करेंगे, एक ही जैसा प्रोडक्ट बनाएंगे लेकिन उनमें कुछ ना कुछ अलग चीज़ें रहेंगी, तो उसको मोनोपोलिस्टिक में बोलेंगे। अगर बोलता है कि इनोवेटिव प्रोडक्ट है, यानी कि एकदम नया है, बाजार के लिए बिल्कुल नया है, तो उसको हम लोग एकाधिकार की श्रेणी में रखते हैं। और परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, होमोजीनियस प्रोडक्ट होते हैं, यानी कि बिल्कुल एक दूसरे के जैसे समरूप रहते हैं। I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आए हों, और मैंने पूरी कोशिश की है कि जो भी क्वेश्चन है उसके साथ जो एक्सप्लेनेशन हो सकता था, इससे मिलता जुलता अगर कोई और क्वेश्चन पूछ सकता है तो वो सारी चीज़ें मैंने डिस्कस कर दी हैं। Managerial economics हो गया, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर हो गया, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस हो गया और बिजनेस एथिक्स हो गया, बिजनेस एनवायरनमेंट भी। इन सब के एमसीक्यूज चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं, कुछ और मैं अपलोड करूंगी और आप जाएंगे तो प्लेलिस्ट बनी होगी, जैसे स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के एमसीक्यूज की, फिर एथिक्स एंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस की अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, बिजनेस एनवायरनमेंट की प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो उन सब के एमसीक्यूज आप देख सकते हैं और प्रीवियस ईयर जो पेपर है उन सबसे आप मैच कर सकते हैं। एक बात और, एथिक्स का जो प्रीवियस ईयर का पेपर था वो पिछले साल जब आपका सिलेबस चेंज नहीं हुआ था तो एथिक्स सेकंड सेमेस्टर में पढ़ाया जाता था, तो मैंने एथिक्स वाले में या फिर वीडियोस में आप जाइएगा तो एथिक्स का आंसर की करके अपलोड किया हुआ है प्रीवियस ईयर पेपर, तो उसको आप देख लीजिएगा, आंसर की के नाम से बना हुआ, तो उसमें भी एक्सप्लेनेशन के साथ सारे आंसर्स हैं। I hope आपको ये वीडियो हेल्प करे आपके एग्जाम के लिए। All the best for your exam. और अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।